Hey guys, welcome to the channel. So इस वीडियो में हम बात करेंगे cricket के एक रूल के बारे में जो काफ़ी लोगों के लिए थोड़ा सा कंफ्यूजिंग रहता है, जिसका नाम है LBW। LBW का मतलब होता है leg before wicket. तो इस वीडियो में जानेंगे इस रूल के बारे में। तो LBW में सबसे पहले तीन चीज़ें ज़रूरी होती हैं, pitching in line, impact and hitting the wickets और नॉट।
चलिए शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले जानते हैं pitching in line का मतलब क्या होता है। तो हम एक राइट हैंडेड batsman को कंसिडर कर लेते हैं, ये उसकी ऑफ साइड होगी और ये उसकी लेग साइड होगी। तो जब भी कोई बॉलर गेंद डालता है और गेंद अगर इस लाइन के बीच में पड़ती है या फिर ऑफ साइड में पड़ती है तो batsman को आउट कंसिडर किया जाएगा। लेकिन अगर गेंद लेग साइड में पड़ गई तो batsman वहाँ पे नोट आउट हो जाएगा, एम्पायर को आगे देखने की ज़रूरत ही नहीं है, वहीं पे batsman को नोट आउट डिक्लेयर कर दिया जाएगा। दूसरी चीज़ है impact। impact का मतलब होता है कि जब बॉलर ने बॉल डाली, बॉल पिच हुई और पिच होने के बाद जब batsman के पैड पे लगी तो जब वो impact होता है वो हमेशा इन लाइन होना चाहिए, मतलब बॉल हमेशा पैड के इन लाइन होनी चाहिए। अगर बॉल ऑफ साइड या लेग साइड लगेगी तो वो नोट आउट कंसिडर किया जाएगा। impact में एक और चीज़ है कि जब batsman डिफेंसिव खेल रहा हो और वो बार-बार बॉल को अप पैड से रोक रहा हो तो उस टाइम पे अगर वो शॉट नहीं खेलता है, सीधा डिफेंस करता है, तो उस टाइम पे अगर बॉल का impact आउटसाइड या लेग साइड भी रहता है तब भी उसको आउट कंसिडर किया जाएगा। तो लास्ट चीज़ है वो है hitting the wickets और नॉट. तो pitching in line और impact देखने के बाद बॉल को सीधा विकेट पे हिट करना होता है, तभी आउट किया जाएगा। तो ओवरऑल इन तीनों के डिसीजन से, इन तीनों के करेक्शन से ही batsman को आउट और नॉट आउट दिया जाता है। तो I hope ये वीडियो आपके लिए थोड़ा बहुत नॉलेजफुल रहा हो। अगर ये वीडियो आपके लिए पसंद आया हो, आपको थोड़ी सी इससे नॉलेज मिली हो, तो प्लीज़ ऐसे ही वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, have a good day.